सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। अगर आप मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
तो चैनल को बेल आइकन की घंटी को।
सब्सक्राइब करेंगे तो ऊपर बेल आइकन की घंटी आएगी, उसको आप प्लीज़ दबा लीजिएगा। तो ऐसा करने से होगा क्या, जो है हमारे वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी नोटिफिकेशन के द्वारा। और हमारे जो है चैनल पे बस एक ही वीडियो चलता है, जो है स्वयं सहायता समूह। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह से जितनी भी जानकारियाँ आपको चाहिए वो Prerana tv channel के माध्यम से मिल जाएगा, चाहे वो रजिस्टर बनाने का हो या अदर कोई जानकारी। इस समय जो भी योजनाएँ चल रही हैं मैं डिटेल में बारी बारी से वीडियो डालती रहती हूँ। आज का मेन मेरा टॉपिक है बकरी पालन योजना। जी हाँ, ये योजना काफ़ी अच्छी है, योजना है, हमारे यहाँ चल भी रही है। इससे महिलाएँ बताती हैं कि अच्छा खासा हमारा इनकम हो जाता है। जहाँ तक महिलाएँ चाहती हैं हमें जॉब मिल जाए, नौकरी मिल जाए, तो इतना आसान नहीं है दीदी जॉब या नौकरी पा जाना। मैं सारी योजनाएँ के बारे में बताती हूँ, जो आपको अच्छी लगे आप वो कर सकती हैं। अभी फ़िलहाल इस समय कोई जॉब अप्लाई नहीं हो रहा है। जब किसी जॉब की योजना आएगी तो मैं तुरंत वीडियो डाल दूँगी, आप उसमें फॉर्म भर के अप्लाई कर सकती हैं। अभी इस फ़िलहाल इस समय कोई नौकरी वाली योजना नहीं चल रही है। तो एक योजना ये हमारे तरफ से है, इसको आप लिख आप चाहे तो कर सकती हैं अच्छे प्रकार से, ये अच्छा खासा इनकम दे रहा है सभी दीदियों को। बकरी पालन योजना, जी हाँ, बकरी पालन योजना ये बहुत अच्छी योजना है। योजना लागत एवं ब्याज मुफ्त ऋण वित्तीय व्यवस्था, जी हाँ, ये किसके लिए है? ये स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के लिए है। अगर आप स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं और ढेर सारे आपको फ़ायदे मिल रहे हैं तो ये फ़ायदा भी आप ले लीजिए। अगर आपको कोई जॉब नहीं मिला है, आप पढ़ी लिखी नहीं हैं, तो आप समूह से पैसा लेकर, जी हाँ, समूह से पैसा लेकर बकरी पालन कर सकती हैं। लेकिन इस योजना में जो है ब्याज मुफ्त है, वो किस तरह इस प्रकार मैं आपको आज बताती हूँ डिटेल से। चलिए जानते हैं कि क्या है आज इस वीडियो में। बकरी पालन कैसे करें, बकरी के शेड बनाने के लिए सही जगह का चुनाव करें, बकरी के सही नस्ल का चुनाव करें, किसान को बकरी पालन लोन कैसे मिलेगा, किसान बकरी पालन लोन, जी हाँ, योजना लागत एवं ब्याज मुफ्त ऋण वित्तीय व्यवस्था, बकरी पालन लोन, बकरी पालन फार्म, बकरी पालन कैसे करें, बकरी पालन, जी हाँ, बकरी पालन कैसे करें, बकरी पालन सेट, बकरी फार्म हाउस कैसे करें, बकरी पालन की शुरुआत कैसे करें। दोस्तों, दीदियों, जी हाँ, समूह की महिलाओं, ध्यान दें, आज हम आपको अपनी वीडियो में एक नई योजना को लेकर आए हैं, जिस योजना का नाम है बकरी पालन योजना। जी हाँ महिलाओं, बकरी पालन योजना, ध्यान से सुनिए वीडियो को। योजना का नाम है बकरी पालन योजना। बहुत से ऐसे लोग हैं जो बकरी पालन योजना से अपना व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, परंतु उनको समझ में नहीं आता है हम बकरी पालन का व्यवसाय किस प्रकार करें, शुरू करें। दो महिलाओं, बकरी पालन बकरी पालन योजना में बहुत सारा पैसा है। जी दीदियों लोग, आप ध्यान से जानें, बकरी पालन जो करते हैं उसमें काफ़ी पैसा है जो कि हम कमा सकते हैं, परंतु यह पैसा हम किस प्रकार से कम आए आएगा तथा बकरी पालन किस प्रकार से करेंगे ताकि हम भी अच्छा गुजर बसर कर सकें। इसके लिए हम आपको पूरी जानकारी अपने इस वीडियो में, जी हाँ, हम अपने इस वीडियो में देने जा रहे हैं कि आप किसी प्रकार से बकरी पालन योजना शुरू कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। महिलाओं, इसकी पूरी जानकारी हमारे इस वीडियो में ध्यानपूर्वक से सुने। महिलाओं, दीदी लोग सुनिए, यदि आप अपने बकरी पालन व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो, जी हाँ, करना चाहती हैं तो आपको सबसे पहले बहुत ही बातों का, जी हाँ, पहले बहुत ही बातों का ध्यान रखना होगा कि हम किस प्रकार की बकरियाँ को पालें। सबसे बड़ा पहला ध्यान यही देखना है कि किस प्रकार की बकरियों को हम लोग पालेंगे। बकरियों को, जी हाँ, बकरियों का रहने का स्थान किस प्रकार का होना चाहिए, ये भी हमको निर्धारण करना है। फिर अन्य और और कई बातें। तो चलिए महिलाएं, किस प्रकार से हम बकरी पालन शुरू करेंगे इसकी पूरी जानकारी वीडियो में बताते हैं। बकरी बकरी पालन कैसे करें? महिलाओं, दीदियों जी, सबसे पहले हमारे दिमाग में यही प्रश्न आएगा कि हम बकरी पालन किस प्रकार से शुरू करेंगे। जी दीदियों जी, हम आपको बताना चाहते हैं, बकरी के सेट बनाने के लिए सही जगह का चुनाव करें। दीदी, हम आपको बताना चाहते हैं कि यदि आप बकरी पालन शुरू करना चाहती हैं तो सबसे पहले आपको एक सही जगह का चुनाव करना होगा, यानी किस जगह पर बकरी आसानी पूर्वक रह सके तथा घास क्षेत्र अच्छा हो, उसके लिए अलग से बड़ा बनाने की आवश्यकता पड़ती है। जी ही जी दीदी, उनके लिए अलग से बाड़ा बनाने की आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए एक अच्छी जगह होनी चाहिए। बकरी के सही नस्ल का चुनाव करें। बकरियों के सही नस्ल का चुनाव करें। ध्यान रहे दीदी कि बकरी के सही नस्ल का चुनाव ही आपको बकरी पालन में सफलता की ऊंचाइयों तक ले जाएगा। सही नस्ल के चुनाव के लिए हमें एक बात का ध्यान में रखनी है कि हम जिस वातावरण में रहते हैं वह वहाँ के अनुकूल ही बकरियों का नस्ल का चयन करें। जी हाँ, जिस वातावरण में हम रहते हैं वहाँ के अनुकूल ही बकरियों का नस्ल चयन करें। अगर हम बिहार की बात करें तो यहाँ ब्लैक बंगाल बकरी और बीटल बकरा का चयन सबसे अच्छा चयन है। इसी तरह हम आपको अलग अलग जातियों की नस्लों के बारे में बता रहे हैं जिनकी बकरी पालन आप कर सकते हैं। राजस्थान में सिहो जी हाँ, राजस्थान में सिरोही बीटल सोजात, यूपी में बराबरी और जी हाँ दीदी, यूपी में बराबरी और जमुना पारी, दक्षिण भारत में ओस्माबादी तेल्लीचेरी, पश्चिम बंगाल में ब्लैक बंगला इत्यादि प्रमुख नस्लें हैं। बीस ब्लैक बंगाल बकरी में एक बीटल बकरा रखें। यह नस्लें बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के वातावरण के अनुकूल है और बीमार भी कम पड़ते हैं। सरकार बकरी पालन अथवा गाय पा गाय पालन की नई नई योजनाएं भी चला रही है। आप अपने नज़दीकी पशु जी हाँ, आप अपने नज़दीकी पशुपालन विभाग या बायफ में जाकर बकरी पालन लोन जी हाँ, ध्यान दें, नज़दीकी पशुपालन विभाग या बायफ में जाकर बकरी पालन लोन के लिए बकरी पालन फार्म भी भर सकते हैं, फार्म भी भर सकते हैं।
पतंग उड़ावत हन ना।
बकरी खरीदने समय, जी हाँ, बकरी खरीदते समय हम यह ध्यान दें कि बकरी वयस्क हो। सबसे अच्छा तो यह है कि उन बकरियों को खरीदें जिसका एक व्यक्ता यानी वो एक चार बच्चा दे चुकी हो। जी हाँ, वो एक बार बच्चा दे चुकी हो। इससे हमें बांझ बकरियाँ, जी हाँ, इससे हमें बांझ बकरियों का खतरा नहीं रहता, अन्यथा फार्म का प्रोडक्शन जल्दी होता है। एक बकरी लगभग डेढ़ वर्ष की अवस्था में बच्चा देने की स्थिति में आ जाती है और छः सात माह में बच्चा देती है। एक बकरी एक बार में दो से तीन बच्चा देती है और एक साल में दो बार बच्चा देने से इनकी संख्या में वृद्धि होती है। बच्चे को एक वर्ष तक पालने के बाद ही बेचते हैं। बकरियों में प्रमुख रोग, देसी बकरियों में मुख्यतः मुंहपका, खुरपका, पेट के कीड़ों के साथ साथ खुजली की बीमारियाँ होती हैं। ये बीमारियाँ प्राय बरसात के मौसम में होती है। आज की वीडियो में दीदी बस इतना ही जानकारी। अगला वीडियो, नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट जानकारी आपको मैं नई नई जानकारियाँ इसी प्रकार देती रहूँगी। आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब तो ज़रूर ही कर लें, क्योंकि ये योजना नहीं पसंद आएगी तो अगली योजना आपको ज़रूर पसंद आ जाएगी, क्योंकि हर योजना है पसंदीदा और हर योजना में है अच्छा खासा इनकम और लाभ और फ़ायदा सब कुछ है। तो prerana tv channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।